ट्रस्ट मी, आज जो मैं देश के बारे में बताने जा रहा हूं आपको, अगर आप एक रियल में जॉब सीकर हैं, टाइम पास नहीं कर रहे हैं, अगर आप सच में सोचते हैं कि आपको भी यूरोप कंट्री जाना है, लाखों करोड़ों कमाना है, हो सके तो वहां पर सेटल होना है, तो आज आपके लिए मैं जो देश लेकर के आया हूं दोस्तों वो है नीदरलैंड। नीदरलैंड के बारे में जानेंगे दोस्तों तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। अगर आपको और डिटेल्स में जानना है तो क्या करें, वीडियो में आखिर तक बने रहे। आज आपको मैं बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ नीदरलैंड को लेकर के, ठीक है। पहले तो बता दूं मैं, नीदरलैंड एक यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है और यहाँ पर अगर आपको वीज़ा मिल जाता है तो वीज़ा मिलने के बाद आप लगभग 27 कंट्री में दोस्तों विजिट कर सकते हैं। और जो अच्छी बात है वो है कि ये बहुत ही खूबसूरत कंट्री है। खूबसूरत होने के साथ साथ अगर आपको यहाँ का वीज़ा मिलता है तो आप यूरो में इनकम कर सकते हैं। यहाँ का रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत ही फ्रेंडली है आप लोगों के लिए। अगर आप विदेशी हैं, विदेश से जा रहे हैं, मतलब इंडियन हैं, PAKISTANI हैं, BANGLADESHI हैं, श्रीलंकन हैं या NEPALIS हैं, आपको अच्छा खासा सैलरी मिलने वाला है। अब आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि कितना सैलरी मिलेगा, क्योंकि हर एक जॉब सीकर जो मैं जानता हूँ, जितना मेरा एक्सपीरियंस है या जितना मैंने काउंसलिंग की है अभी तक, हर किसी का पहले प्रश्न होता है कितना सैलरी मिलेगा। लेकिन मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन पहले नहीं होना चाहिए। पहला आपका क्वेश्चन होना चाहिए क्या मुझे जॉब मिलेगा, क्या यहाँ का वीजा मिलना संभव है। अगर आपको जॉब मिलने का परसेंटेज दिखता है तब आपको पूछना चाहिए कितना सैलरी मिलेगा, ठीक है। खैर ये आगे की बात है, मैं और बताऊंगा आगे आपको। आज मैं आपको जो बात बताने जा रहा हूं कुछ चीज़ें दोस्तों जो है, सबसे पहला क्वेश्चन फ्री वीज़ा। क्या आपको फ्री वीज़ा मिलेगा? अगर हाँ तो कैसे मिलता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए ये भी बताऊंगा। क्योंकि अगर आप प्लान करते हैं यूरोपियन कंट्री जाने का तो यहाँ का खर्चा लगभग 7 से 8 लाख रुपया खर्चा होता है और एक आम आदमी के लिए 7-8 लाख रुपया खर्चा करना इतना आसान नहीं है, है कि नहीं? अगर आप भी सोचते हैं कि आपके पास भी 7-8 लाख का जुगाड़ नहीं है और आप जाना चाहते हैं free of cost, free of cost का मतलब होता है कि मैक्सिमम खर्चा कंपनी आपके लिए कर दे और आप सिर्फ फ्लाइट टिकट करें और वीएफएस का जो खर्चा है वो दे दें और आप चले जाएं और आप लाखों इनकम करें। आपको भी जानना है ना, मैं बताता हूं आपको कि कैसे आप जा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में। सबसे पहले क्या करें दोस्तों, अपना प्रोफाइल बना लें। प्रोफाइल बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए, आपका एजुकेशन सर्टिफिकेट्स, आपका एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स और आपका जो जो एक्स्ट्रा करिकुलम जो भी है आपका जो एक्सपीरियंस है, कहीं पर खेले हैं आपने, जो भी आपके पास एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट्स हैं, इकट्ठा कर लीजिए। इकट्ठा करने के बाद एक पेन पेपर ले लीजिए और लिखना चालू कर दीजिए कि आपने 10th कब पास किया, 12th कब पास किया, ग्रेजुएशन कब किया, ठीक है। इसके अलावा जब भी आपने कबड्डी में कोई प्राइज़ लाया है, क्रिकेट में कोई प्राइज़ लाया है, खो-खो में कोई प्राइज़ लाया है, जो भी आपने प्राइज़ अभी तक लिया है सबको लिख लीजिए पहले एक पेन पेपर में। उसके बाद क्या करें, अपना सीवी तैयार करें। सीवी तैयार करते समय एक चीज को ध्यान रखना है कि आपका जो सीवी है नॉर्मल सीवी नहीं बनाना है मेरा दोस्त, आपको बनाना है यूरोपास, क्योंकि आप यूरोपियन कंट्री में जा रहे हैं। यूरोपियन कंट्री में जाने के लिए आपका जो सीवी है वो यूरोपास का फॉर्मेट में होना चाहिए। साथ ही साथ कवर लेटर लिख लीजिए। कवर लेटर का मतलब होता है जितना भी आपने लंबा सीवी बनाया है उसका सारांश आपको आपका कवर लेटर में लिखना है। आपका नाम, आपका एक्सपीरियंस, आपका इंडस्ट्री एक्सपोजर्स और आपका एजुकेशन, साथ ही साथ आपका जो पैशन है वो आप उसमें थोड़ा दर्शा दीजिए और बता दीजिए कि आप उस कंपनी में क्यों जाना चाहते हैं और उस कंट्री में क्यों जाना चाहते हैं। बस ये होता है कवर लेटर। ये बनने के बाद एक बार डॉक्यूमेंट्स बन जाता है, फिर क्या करें, सारे आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स अलग डॉक्यूमेंट्स है उसको कंपाइल कर लें, एक जगह रख लें, फिर आप अप्लाई करना चालू कर दें। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन का सहारा लेना पड़ेगा। बहुत सारे वेबसाइट हैं, मैं सारा वेबसाइट्स का जो नाम या लिंक है वो इन डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाकर के पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद अप्लाई करना चालू कर दें। रुकिए रुकिए रुकिए, और आगे बता रहा हूँ, फिर जाके डिस्क्रिप्शन में देखना, ठीक है। आप तो यार बोलते ही डिस्क्रिप्शन चालू कर दे रहे हैं, रुकिए अब बताता हूँ मैं। देखिए ये हो गया, आपको अप्लाई करना है, लेकिन अप्लाई करने से पहले आपको ये देखना है कि आपका जो प्रोफाइल है उस प्रोफाइल के मुताबिक कौन कौन सा वैकेंसीज है। ये मत करना कि आपका प्रोफाइल वेटर का है और आप हाउसकीपिंग में अप्लाई मत करना, आप फ्रंट ऑफिस में अप्लाई मत करना, आप हॉस्पिटल में अप्लाई मत करना, ठीक है, आप प्लम्बर के लिए अप्लाई मत करना। जब भी अप्लाई करते हैं उसके पहले जॉब डिस्क्रिप्शंस पढ़ लीजिएगा। जॉब डिस्क्रिप्शंस पढ़ने के बाद ही अप्लाई करें दोस्तों, क्योंकि अगर आप गलत प्रोफाइल में अप्लाई करेंगे, गलत वैकेंसी में अप्लाई करेंगे तो आपका कभी सिलेक्शन नहीं होगा। फिर आप सोचते रहेंगे मैंने तो यार 500 कंपनीज में अप्लाई किया, क्योंकि मैं जानता हूं बहुत लोग मुझे बोलते हैं सर मैंने 1000 कंपनी अप्लाई कर लिया, आज तक कोई रिप्लाई नहीं आया। आप क्या करते हैं, आपका प्रोफाइल मैचिंग नहीं हो रहा है लेकिन आप अप्लाई करते जा रहे हैं, फट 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 खाली क्लिक मार दिया और अप्लाई कर दिए। ऐसे में कुछ नहीं आएगा। इनफैक्ट आप सिर्फ अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और फ्री में वीजा सच में मिलता है क्या? तो देखिए दिन में लाखों लोग अप्लाई करते हैं हर एक कंपनीज में, और उस भीड़ में अगर आपको आना है तो आपको सबसे हटके दिखना है। आपका प्रोफाइल हटके होना चाहिए, आपका डॉक्यूमेंट हटके होना चाहिए, आपका एक्सपीरियंस थोड़ा सबसे ज़्यादा होना चाहिए, तभी जाके आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट होगा। ये मत सोचना कि आप अकेले अप्लाई कर रहे हैं दोस्तों, दिन में लाखों लोग अप्लाई करते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि भाई लोग कंसल्टेंट्स में अप्लाई करने का क्यों सोचते हैं, वो इसलिए क्योंकि मैंने भी देखा है, आप अगर एक साल, दो साल, तीन साल अप्लाई कर लेने के बावजूद जॉब नहीं मिलता है, लोग परेशान हो जाते हैं, लोग को समझ में नहीं आता है, तभी क्या करते हैं वो कोई कंसल्टेंसी का रुख करते हैं। कंसल्टेंसी के पास इसलिए जाते हैं क्योंकि जितने वैकेंसीज होता है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस में ये ले लेते हैं कि हम आपको best of the best associate आपको कंपनी के लिए देंगे जो कंपनी के लिए बहुत बेहतर करेगा।
राइट। फिर क्या होता है, अगर कोई बंदा जाता है कोई कंसल्टेंसी में तो उनका जॉब मिलना आसान हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी उनका टाई अप उस कंपनी के साथ होता है, इनके पास वैकेंसी जाता है, वैकेंसी जब आता है तो इंटरव्यू शेड्यूल करा देते हैं, तो डायरेक्ट हो गया फटाफट। लेकिन इसमें खर्चा होता है। खर्चा की बात करें तो लगभग छः से सात लाख रुपए खर्चा होता है और आप लोग ये डरते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको मैं समझाना चाहता हूँ दोस्तों, बहुत लोग डरते हैं यार इतना पैसा खर्च के जाऊंगा तो क्या फायदा होगा। लेकिन नीदरलैंड की बात करें तो नीदरलैंड में थोड़ा सैलरी ज़्यादा है, लगभग बारह सौ से अट्ठारह सौ, समटाइम पच्चीस सौ यूरो। लेकिन लोगों को मैंने फिर भी एक डाउट आता है, क्या मैं इतना पैसा दे करके जाके सिर्फ डेढ़ लाख रुपया सैलरी के लिए जाऊँ? तो मेरा दोस्त, अगर आप इंडिया में काम करेंगे, इंडिया में काम करते हैं, आपका सैलरी कितना होता है? पंद्रह से बीस हज़ार रुपया। अगर आपको बीस हज़ार मिल भी गया तो बारह दूने चौबीस यानी दो लाख चालीस हज़ार पर एनम होगा। एक साल काम करेंगे तो आपको दो लाख चालीस हज़ार ही इनकम होगा। इसमें आपको खुद का गाड़ी, खुद का रहना, खुद का खाना, ठीक है, टेलीफोन वगैरह सब कुछ खर्चा खुद करना पड़ेगा। कितना बचेगा यार? अब सोचिए, अगर आप वहाँ जा कर के महीना में एक से डेढ़ लाख कमाते हैं तो बारह महीना कितना हो गया? बारह और छः अट्ठारह लाख रुपया हुआ कि नहीं हुआ? इंडिया में दो लाख कमा रहे थे आप, बाहर जाने के बाद अट्ठारह लाख कमा रहे हैं। अट्ठारह लाख में आपका जो खर्चा हुआ पाँच लाख, दस लाख, आठ लाख जो भी निकाल दीजिए, फिर भी आपके पास दस लाख बचा। बचा कि नहीं बचा? यही कैलकुलेशंस करना है आपको। जो कैलकुलेशंस करता है दोस्तों वो अमीर बन जाता है, जो सिर्फ डरते रहता है वो कभी अमीर नहीं बनता है। अमीर इसी तरह बिजनेसमैन को देखा आपने, बिजनेसमैन रिस्क लेता है, पैसा इन्वेस्ट करता है। अगर आज आपको एक छोटा सा आउटलेट भी खोलना है तब भी आपको लगभग तीस से चालीस लाख रुपए खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप तामझाम इंटीरियर नहीं करोगे तब तक आपके दुकान में कोई कस्टमर नहीं आएगा। उसी तरह अगर आप अपने करियर के लिए खर्चा नहीं करेंगे तो आपको बेहतर लाइफ कैसे मिलेगा? इस बात को आपको समझना है। अगर आप छोटा मोटा ज़िंदगी जीना चाहते हैं, आपका अगर सपना जो है एकदम मतलब बड़ा आदमी बनने का नहीं है तो बात अलग है। अगर आपका सपना है कि भाई लग्जरी कार में घूमना है, बड़ा आदमी बनना है, नाम करना है, लाइफ में ऐशो आराम से जीना है, तो मेरा दोस्त मैं जो रास्ता बताया इस रास्ते में चलना पड़ेगा।